दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे एम एस Excel में Consolidate ऑप्शन का यूज क्या होता है और हम Consolidate ऑप्शन का यूज कैसे Excel में करेंगे। तो चलिए दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं rajneeshmishra, आप देख रहे हैं आपका अपने YouTube channel prime motivation tech. और दोस्तों, अगर चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको जो भी हम वीडियोज अपलोड करें उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, उदाहरण के तौर पर समझते हैं। सबसे पहले तो देखिए, हमारे पास यहाँ पर कुछ डेटा रखा हुआ है और प्रोडक्ट उनकी सेल रखी है अप्रैल मई जून, यानी इन द सेंस ये मैंने फर्स्ट क्वार्टर की सेल यहाँ पर रखा है और दूसरी सीट में मैंने सेकेंड क्वार्टर की सेल रखा है जुलाई अगस्त और सितंबर की। थर्ड क्वार्टर में मैंने अक्टूबर नवंबर दिसंबर की सेल रखा है। इस तरीके से हमारे पास फर्स्ट सेकेंड और थर्ड क्वार्टर की सेल यहाँ पर रखी गई है और उनकी टोटल सेल सभी क्वार्टर की यहाँ पर दी गई है, आप देख सकते हैं, राइट। अब हमें इन सारे मंथ की जो सेल है हमारे पास, ये तीनों क्वार्टर की, इसको मुझे यहाँ पर टोटल चाहिए कि तीनों सीट यानी तीनों क्वार्टर की टोटल सेल रिपोर्ट क्या है किस प्रोडक्ट की, और ये मुझे इस जानकारी यहाँ पर चाहिए, राइट। तो इस काम को करने के लिए हम Consolidate ऑप्शन का यूज करेंगे। मतलब हम अलग-अलग सीट में अगर डेटा को रिकॉर्ड करके रखे हैं और उसका हमें कहीं दूसरी सीट में या किसी अदर सीट में टोटल चाहिए या हमें उन सबको Consolidate कराना है किसी दूसरे सीट पे, तो इस Consolidate ऑप्शन का यूज करके हम इस काम को आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए समझते हैं प्रैक्टिकली इस काम को कैसे करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको टोटल सेल पर चले जाना है, जहां भी जिस सीट पे आपको टोटल सेल निकालना है। जैसे मुझे यहाँ पर टोटल सेल निकालना है, मतलब कि यहाँ पर मुझे इन सभी सीट को Consolidate करना है। तो सबसे पहले हम उस सीट पर जाएंगे इस तरीके से, और इसके बाद आपको चले जाना है डेटा टैब पर। ये आपका ये टैब है डेटा टैब, और डेटा टैब पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा Consolidate का। आप देख पा रहे हैं ये Consolidate का ऑप्शन आपको यहाँ मिल रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए, ये Consolidate में फंक्शन का यूज पूछ रहा है कि आपको कौन सा फंक्शन का यूज करना है। तो आप यहाँ से अपनी जरूरत के हिसाब से फंक्शन का यूज करेंगे। मुझे टोटल निकालना तो मैंने सम फंक्शन का यूज कर लिया है। Then इसके बाद आपको रेफरेंस पर जाना है और रेफरेंस पर जा करके आप वो रेंज सेलेक्ट करेंगे या उस सीट को सेलेक्ट करें जिन सीटों को आपको टोटल यानी Consolidate करना है, यानी तीनों सीटों को जिनको आपको Consolidate कराना है, राइट। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट क्वार्टर पे गया और यहाँ से ये पूरी रेंज मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ इस तरीके से, और ये मेरा पूरा डेटा यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। इसके बाद आपको इसको ऐड करना है, राइट, इस तरीके से। Then इसके बाद आपको पुनः जिस दूसरी सीट पर जाना है और उस सीट के भी इस तरीके से टोटल आप सेलेक्ट कर लेना है इस तरीके से।
और उसको भी आप इस तरीके से ऐड कर देना। उसी तरीके से आप तीसरी सीट पर जाएंगे और उस सीट को भी आप इस तरीके से पूरा डेटा सेलेक्ट करेंगे और then इसको आप इस तरीके से ऐड करा देंगे। मतलब आपका काम क्या है सबसे पहले कि आप जिनको Consolidate कराना चाह रहे हैं, जिन सीटों का टोटल आपको चाहिए, उन सभी सीट को आप यहाँ रेफरेंस में सेलेक्ट करते जाएंगे और ऐड करते जाएंगे इस तरीके से। देखिए हमारे first quarter, second quarter, third quarter, ये तीनों क्वार्टर की रिपोर्ट हमारे पास यहाँ पर सेलेक्ट हो चुकी है। तीनों सीट के डेटा हमारे यहाँ सेलेक्ट हो चुका है। अब then यहाँ पर आपको थोड़ा सा एक काम करना, अगर आपके पास और भी सीट है तो आप उन सबको इस तरीके से यहाँ पर रेफरेंस में जा करके और उन, उन सीट के डेटा को ऐड करा लेना है आपको, ठीक है। Then उसके बाद आपको यूज लेवल इन पर यहाँ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है टॉप रो और दूसरा लेफ्ट कॉलम। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, ये जो टॉप रो में आपने जो भी इंफॉर्मेशन दिया है ये भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए और लेफ्ट की भी ये जो प्रोडक्ट डिटेल आपने दिया है, चूंकि होता क्या है कि टोटल किसको करेगा, आपका जो डेटा है इनको टोटल करेगा। ये जो आपने एंट्री पास किया है, जो भी आपने यहाँ पे अमाउंट इन प्रोडक्ट सेल लिखा है, इनको टोटल करेगा फॉर्मूला। तो हमें ये भी चीज़ चाहिए ना टोटल की, हमने ये जो लेफ्ट कॉलम हमने रिपोर्ट लिखा, प्रोडक्ट के नाम दिया है, इनके साथ में इनकी सेल दिखाए और साथ में फील्ड भी शो करे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर टॉप रो और लेफ्ट कॉलम पर इस तरीके से टिक करेंगे दोनों चेक बॉक्स को। और दूसरी चीज यहाँ पर एक ऑप्शन और मिलता है आपको, create link to source data क्या, तो इसका यूज क्या दोस्तों, अगर हम इन सारे सीट को टोटल वाले सीट से लिंक रखना चाहते हैं, मतलब कि अगर मैं किसी भी सीट में अगर मैं चेंज करूं और वो चेंज टोटल वाले सीट में ऑटोमेटिक अपडेट हो जाए, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर create links to source data पर टिक कर देंगे। मतलब समझ में आया, जैसे कई बार ऐसा होता है कि आपको फर्स्ट क्वार्टर में कोई प्रोडक्ट की सेल रिपोर्ट आपने गलत इनपुट कर दिया और बाद में आपने उसको सही किया या फिर आपने कोई डेटा ऐड किया, तो वो ऑटोमेटिक टोटल वाले सीट पे यहाँ अपडेट हो जाए। तो इसके लिए अपन ने क्या कर लिया है, create link to source data पर टिक कर दिया है यहाँ पर, ठीक है। और then आपको इसको कर देना है ओके। अब देखिए जैसे आपने ओके किया तो यहाँ आप देख सकते हैं आपके पूरे प्रोडक्ट के नाम यहाँ पर आ चुके हैं इस तरीके से। और यहाँ पर अप्रैल की, मई की, जून की, जुलाई की, अगस्त की, जितने भी आपने यहाँ पर मंथ डाला था, वो जो अलग-अलग यहाँ फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड क्वार्टर का जो डेटा था वो यहाँ पर देख सकते हैं पूरा Consolidate होकर आपके एक ही सीट में यहाँ पर आ चुका है इस तरीके से। और यहाँ पर सबका टोटल भी निकाल कर आपको दे दिया गया है। तो दोस्तों इस तरीके से हम Consolidate का यूज़ करके और अलग-अलग सीट में अगर डेटा है तो हम उसको किसी एक सीट पर Consolidate करा सकते हैं।